हेलो गाइस, आप देख रहे हैं YG Law और मैं हूं वाईजी, और आज का हमारा टॉपिक है Law of torts में vicarious liability. देखो गाइस, टॉर्ट का जनरल रूल तो ये है कि ये एक बंदा है, ये टॉर्ट फीजर है, अगर इसने किसी दूसरे बंदे पर इंजरी करी तो लाइबिलिटी इसके ऊपर होगी। लेकिन vicarious liability में वाइकेरियस का मतलब होता है कि एक्टिंग ऑन अनदर्स बिहाफ, समझ रहे हो? तो जैसे ये मान लो मेरा नौकर है और मैंने इसको कुछ बोला कि ये काम कर, और वो काम करते हुए इसने कर दी इंजरी किसी थर्ड पर्सन के, तो वो जो थर्ड पर्सन है वो नौकर के साथ मेरे ऊपर भी केस करेगा। क्यों करेगा? डैमेजेस लेने के लिए। क्यों डैमेजेस लेने के लिए मेरे से? क्योंकि मैंने तो गलती करी नहीं, क्योंकि ये जो नौकर है ये मेरे बिहाफ पे ही काम कर रहा था। तो जनरली टॉर्ट में लाइबिलिटी उसकी होती है जो डैमेज कॉज करता है, लेकिन vicarious liability के केस में एक थर्ड पर्सन पर भी लाइबिलिटी डाली जा सकती है अगर कुछ असेंशियल्स फुलफिल कर दिए जाए तो। असेंशियल नंबर वन है कि रिलेशनशिप होना चाहिए। मास्टर सर्वेंट रिलेशनशिप हो, प्रिंसिपल एजेंट रिलेशनशिप हो सकता है, पार्टनरशिप का रिलेशनशिप हो सकता है। दूसरी चीज़, जो सर्वेंट ने या फिर पार्टनर ने, एजेंट ने, जिसने भी जिसके लिए वाइकेरियसली लाइबल कर रहे हैं, वो जो एक्ट करा हो वो Course of Employment में करना चाहिए। Course of Employment अपन case laws से समझेंगे। उससे पहले ये vicarious liability के कुछ मैक्सिम्स हैं, वो पूछ लेते हैं एग्जाम में, तो वो आप देख लो। respondeat superior, इसका मतलब होता है let the principal be liable. Principal agent के रिलेशनशिप में अगर एजेंट कोई गलती करता है तो let the principal be liable for it. दूसरा एसेंशियल, जो रॉन्गफुल एक्ट है वो Course of Employment में होना चाहिए। अब Course of Employment क्या होता है वो case laws से आगे समझेंगे। उससे पहले ये लैटिन मैक्सिम्स हैं जो एग्जाम में पूछ लेते हैं vicarious liability से रिलेटेड, तो इनका मतलब एक बार देख लो। respondeat superior का मतलब होता है let the principal be liable. Qui facit per alium facit per se का मतलब होता है he who does an act through another is deemed in law to do it himself. आपने किसी को सुपारी दी कि जाके तुम कर दो किसी का मर्डर, तो जब इसने मर्डर कर दिया तो आपके ऊपर, सुपारी देने वाले के ऊपर भी लाइबिलिटी आएगी ना। ऐसे ही आपने किसी को बोला कुछ काम कर और उसने किसी और के ऊपर कोई कर दी लीगल इंजरी, टॉर्ट का केस आ गया, तो इसी तरह आप भी डैमेजेस दोगे जैसे आप मर्डर की सज़ा ले रहे थे, क्योंकि वो आपके बिहाफ पे काम कर रहा है, तो वो कुछ गलती करता है तो वो आपकी गलती भी मानी जाएगी। समझ गए? vicarious liability का प्रिंसिपल इस वाले मैक्सिम से क्लियर हो जाता है एकदम। अब बात करते हैं पहले एसेंशियल की, there must be a relationship. अब रिलेशनशिप में अगर मास्टर सर्वेंट रिलेशनशिप है, प्रिंसिपल एजेंट है, या उस तरह का कोई रिलेशनशिप है जिसमें vicarious liability का प्रिंसिपल लगता है तो, तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन मान लो इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर का रिलेशनशिप है आपका और सामने वाला जो बंदा है उसका, तो vicarious liability नहीं लगती है। अब क्या डिफरेंस है सर्वेंट और इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर में? सबसे पहला डिफरेंस तो ये है कि सर्वेंट की एक्ट्स के लिए, रॉन्गफुल एक्ट्स के लिए मास्टर लायबल होता है, और लेकिन इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर की टॉर्ट के लिए वो लायबल नहीं होता। तो सबसे मेन इंपॉर्टेंट डिफरेंस तो यही है।
दूसरा ये है कि सर्वेंट जो होता है वो एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट में होता है, इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर सर्विस कॉन्ट्रैक्ट में होता है। मतलब वो एक काम करने देने जितने के लिए ही अपना डील होती है, लेकिन जो अपना सर्वेंट होता है वो कंटिन्यूसली अपने एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट में होता है डे टू डे बेसिस पे। अब एम्प्लॉयमेंट में और सर्विस में क्या अंतर है? एम्प्लॉयमेंट में ये अंतर है कि सर्वेंट जो होता है ना वो एम्प्लॉय की तरह होता है, इसलिए उसके ऊपर डायरेक्शन और कंट्रोल होता है मास्टर का पूरा पूरा। इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर के ऊपर डायरेक्शन एंड कंट्रोल नहीं होता है। अब जैसे कोई इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर होता है तो जो जिसने हायर किया है उस बंदे को, तो वो उसको कुछ भी काम करने को बोल सकता है, लेकिन सर्वेंट के केस में वो कुछ भी काम करने को बोल सकता है और कैसे करना है वो भी बोल सकता है। मतलब बेसिकली इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर के पास फ्रीडम ज़्यादा होती है, वो अपने हिसाब से काम करता है, काम लेके और काम कंप्लीट करके देता है। काम लेने के बाद उसकी जिम्मेदारी है बेसिकली काम करने की, आपकी जिम्मेदारी नहीं है कि वो कुछ बिगाड़ा करता है उसमें। तो इसी में एक केस देखते हैं, B Govindarajulu versus B Govindarajulu versus MLA Govindaraja Mudaliar. अब इस केस में क्या होता है, एक बंदा था, उसने अपनी कार एक मैकेनिक को दी ठीक करने के लिए। मैकेनिक कार घुमाने लेके गया और कार का करा दिया एक्सीडेंट जब वो टेस्ट ड्राइव पे लेने गया था। तो इस बंदे ने मांगे मैकेनिक से क्या डैमेजेस। तो मैकेनिक ने बोला कि देखो मैं एज अ मैकेनिक आपका सर्वेंट हूँ, जो आप कार ओनर हो ना, तो मैं आपका सर्वेंट हूँ और मैंने आपकी कार की टेस्ट ड्राइव लेते हुए Course of Employment में वो कार कहीं पे एक्सीडेंट कराई है, तो लाइबिलिटी अपनी जॉइंट होगी इसमें, आपकी भी गलती है। तो कोर्ट ने इधर बोला कि देखो मैकेनिक साहब ज़्यादा होशियार तो आप बनो मत, आप इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर हो, आप कोई एम्प्लॉय नहीं हो और आपकी मास्टर सर्वेंट रिलेशनशिप नहीं है कार ओनर के साथ। कार ओनर ने आपको कार दी ठीक करके देने के लिए, तो आप ऑब्वियसली टेस्ट ड्राइव लोगे, लेकिन कार ओनर आपकी कस्टडी में जब कार है और आप पूरी उसकी सर्विस कर रहे हो, तब आप कार अगर ठोक देते हो तो कार ओनर की जिम्मेदारी थोड़ी ना होएगी, आपकी होएगी, वरना आप किस काम के हो। ये सब कोर्ट ने नहीं बोला है, मैं आपको लॉजिक बता रहा हूँ। कोर्ट ने बस इतना बोला कि इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर का रिलेशनशिप है, एम्प्लॉय और सर्वेंट का, सॉरी सर्वेंट और मास्टर का रिलेशनशिप नहीं है, तो ये अपने कार ओनर के फेवर में डिसीजन दे दिया, vicarious liability नहीं लगाई। दूसरा एसेंशियल है कि Course of Employment में ही वो रॉन्ग किया गया हो। Course of Employment क्या होता है वो अपन case laws से समझते हैं। पहला case law State Bank of India versus Shyama Devi. इसमें क्या हुआ था कि श्यामा देवी थी, उनके घर से उनके दोस्त ने, उनके दोस्त ने एज अ फ्रेंड, ये इंपॉर्टेंट है, एज अ फ्रेंड उनसे पैसे लिए, ठीक है, कि मैं बैंक के अंदर बाद में डिपॉजिट करा दूंगा क्योंकि मैं बैंक के अंदर ही काम करता हूँ, ये बैंक का एम्प्लॉय भी था, ठीक है, तो ये बैंक के एम्प्लॉय भी था जो उसका दोस्त भी था श्यामा देवी का, और उसने पैसे लिए कि बैंक में जमा करा दूंगा और वो हो गया रफू चक्कर। तो श्यामा देवी ने केस करा बैंक के ऊपर कि vicarious liability है ना, क्योंकि बैंक का एम्प्लॉय था ये और ये पैसे लेके भाग गया तो बैंक पे केस करना बनता है। तो कोर्ट ने इधर बोला कि देखो ये जो पैसे इसने कलेक्ट किए हैं ना आपसे बैंक में जमा कराने के लिए, ये एज अ फ्रेंड कलेक्ट किए हैं, एज अ एम्प्लॉय कलेक्ट नहीं किए। तो एज अ फ्रेंड इसने जो पर्सनल कैपेसिटी में काम किया है वो out of his course of employment होगा, तो उसके लिए बैंक लायबल नहीं होगा, वो खुद ही लायबल होगा। तो कोर्ट ने इधर बैंक को वाइकेरियसली लायबल नहीं करा। दूसरा केस है Beard versus London Omnibus company. इसमें यह था कि एक बस थी, उस बस में एक ड्राइवर था और एक कंडक्टर था। तो ड्राइवर जब अपना डिनर कर रहा था तो कंडक्टर ने सोचा कि क्यों ना ये बस में टर्न अराउंड कर दूं तो थोड़ा टाइम बच जाएगा, जब तक ड्राइवर साहब डिनर खा लेंगे तो बस में पलट दूंगा तो उनका थोड़ा टाइम बच जाएगा। तो वो घुस गया बस के अंदर और पलटने लगा बस को, लेकिन बस को जब वो पलटने लगा तो उसका एक्सीडेंट हो गया। एक्सीडेंट किससे हुआ? एक्सीडेंट बियर्ड से हो गया, जिसने इनके ऊपर केस कर दिया और केस बियर्ड ने कर दिया london omnibus कंपनी पे, उसको वाइकेरियसली लायबल ठहराने के लिए कि आपके एम्प्लॉय ने बस चलाते हुए मेरा एक्सीडेंट करा है तो आप डैमेजेस मैं आपसे भी लूँगा। तो इस केस में कोर्ट ने बोला कि देखो जो london omnibus कंपनी है उसने इस आदमी को एज अ कंडक्टर रख रखा था, ठीक है, एज अ ड्राइवर नहीं रख रखा था, तो ये अपने Course of Employment से बाहर जाके काम कर रहा था, इसको ऑथराइज्ड ही नहीं था कि ये बस ड्राइव कर सके। तो इसने वो जो बस ड्राइव करते हुए काम किया है ना, पूरा जो रॉन्ग किया है वो Course of Employment से बाहर किया है। तो कोर्ट ने बोला कि london omnibus कंपनी भी वाइकेरियसली लायबल नहीं है Beard versus London Omnibus company के केस में। नेक्स्ट केस भी london omnibus कंपनी का एक केस है और वो केस है Limpus versus London Omnibus company. इस केस में क्या हुआ था, वही है कि बस कंपनी है तो बस का एक्सीडेंट ही हुआ होगा, तो बस का एक्सीडेंट हुआ था, बस थी, बस अपने रास्ते जा रही थी और बस का हो गया एक्सीडेंट। अब बस का एक्सीडेंट इसलिए हो गया क्योंकि वो ड्राइवर रेस कर रहा था दूसरे बसों के साथ। london omnibus कंपनी ने इस केस में रिटर्न में पहले से बोल रखा था, सारे ड्राइवर को दे रखा था स्टेटमेंट कि रेस नहीं करनी है दूसरे बसों के साथ और दूसरी बसों का रास्ता ऑब्स्ट्रक्ट नहीं करना है। तो ये रेस करते हुए ही एक्सीडेंट हुआ है। तो london omnibus कंपनी ने बोला कि देखो हमने हमारे ड्राइवर्स को पहले ही बोल रखा था कि races and obstruction of other vehicles path is prohibited, तो वो Course of Employment में नहीं आता। तो कोर्ट ने बोला कि नहीं नहीं नहीं, यहाँ पे ये Course of Employment में आएगा। और कोर्ट ने कुछ ऐसा रीज़न दिया, the employer was liable because the injury resulted from an act done by the driver in the course of his service and for his master's purposes. ध्यान से सुनना, it was not done by the servant for his own purposes but for his master's purposes. अब इसमें ऐसे समझो, Course of Employment का मतलब वो तो है ही कि काम के वक्त जो करा, लेकिन काम के वक्त वो काम करते हुए जो उसके मास्टर ने उसको करने को बोला था।
Beard versus London Omnibus company में कंडक्टर को कभी नहीं बोला कंपनी ने कि तुम्हें बस चलानी है, उसने बस चलाई, एक्सीडेंट करा तो london omnibus कंपनी की कोई लाइबिलिटी नहीं है। Limpus versus London Omnibus company में बस चलाने की परमिशन दी थी, तो बेसिकली ये नेग्लिजेंट और रैश बिहेवियर करने के लिए मना किया था। वो नेग्लिजेंट और रैश बिहेवियर किया उसने, लेकिन वो किया कब? वो किया बस चलाते हुए ही, और बस चलाना मास्टर्स पर्पस था, मतलब बस चलाना मास्टर ने जो काम दिया था वही था। तो Limpus versus London Omnibus company में Course of Employment थोड़ा ढंग से समझ में आया कि काम के वक्त तो ठीक ही है और जो ऑथराइज्ड काम है वो करते हुए ही गलत अगर आप काम करोगे तो Course of Employment में माना जाएगा। तो गाइज ये हो गया vicarious liability का concept complete with case laws. अगर अच्छा लगा तो बताने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए, जो लिखा है सब कर दो, वन टू थ्री तीनों अपना काम। Subscribe कर रखा है तो लाइक मारो, लाइक मार रखा है तो कमेंट मारो, और यहाँ पे देख लो टॉर्ट्स की प्लेलिस्ट, दूसरे वीडियोस भी, क्योंकि पूरा ढंग से पढ़ो सब्जेक्ट, एक वीडियो से क्या होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, टाटा, सी या।